गिरिडी पुलिस ने लूट पार्ट की घटना को अंजाम देने वाले चार सातीर अपराधियों को लूटे गए सामान के साथ गिरफतार करने में सफलता प्राप्त के हैं गिरफतार अपराधियों में नितेश कुमार सिंग, समसुद्दिन अंसारी, सुजित कुमार सिंग और मुहमद शबा सामिल है बताया जाता है कि अहिल्यापूर थाना शेत्र के कोरिया टान में बीते 16 नवंबर को मुहमद ताहिर अंसारी नामकी युवग के साथ अपराधियों ने डूट की घटना को अंजाम दिया था इस बावत गिरीडी के स्पी दीपक कुमार सर्मा ने प्रेस वारता कर बताया कि बीते 16 नवंबर को मुहमद ताहिर अंसारी नामक युवग अहिल्यापूर थाना शेत्र से अपने घर की और लोट रहा था इसी दोरान जैसे ही वह अहिल्यापूर थाना शेत्र के बंगाली मोड के पास पहुचा तो दो बाईक सवार अपराधियों ने उसकी बाई को रोक कर उससे 75,000 रुपे के साथ अन्य दस्तावय जादी लूट लिए जिसके बाद ताहिर अंसारी ने अहिल्यापूर थाना में आवेदन देकर अग्यात अपराधियों के खिलाफ मामला दर्ज कराया था घटना की गंभीरता को देखते हुए स्पी स्री सरमा के निर्देश पर तूरंथी एक छापे मारी दल का घठन किया गया था जिसमें पुलिस निर्ख्षक गांडे मुहमत कमाल खान, अहिल्यापूर थाना प्रभारी अमरजीत कुमार सिंग, ताराटान थाना प्रभारी प्रदीप कुमार महतो और ताराटान और अहिल्यापूर के पुलिस जवानों को शामिल किया था गठित टीम के द्वारा चापे मारी कर चारो अपराधियों को गिरफतार करते हुए उनके पास से, पुलिस ने लूट की घटना में परियुक्त हुई अपाची मोटर साइकल, दो मोबाइल फॉन, दो यूनियन बैंक का डेविट कार्ड, दो प्रीपेज कार्ड, एक बैंक अहिल्यापुर थाना अंतरगत मुहम्मत ताहीर अंसारी से 75,000 उपए की अग्यात अपरात कर्मियों के दुवारा लूट की घटना कारित की गई थी, और इसके उद्भेदन के लिए तथा उस पे शामिल अभ्युक्तों की गिरफतारी के लिए इंस्पेक्टर गांडे के नित्रित्तों में और ठाणापरभारी अहिल्यापुर के नत्रित्तों में अग्या गठन किया गया था, टीम लगधार सभी अभ्युक्टों की छापामारी के लिए प्रियास कर रही थी, और इसी बीच कल गुप सूचना के अधार पर इस अग्यात वेक्तियों में चार जो व्यक्ति शामिल थे, उनकी गिरफतारी की गई है, और लूटे हुए व्यक्ति के पास जितने भी समान थे, वो सभी इन चारो अभ्यूक्तों के निशानदही पर बरामत किया जा चुका है, और लूट कांड में जो मोटरसाइकिल अपाची जो यूस की गई थी, उसे भी बरा हो गई और सारे लूटे गए समान को इन्होंने जंगल में किसी अज्यात स्थान पर जमीन में गाड करके रखा था, और पुलिस ने जब सकती से पूछ ताच की, तो इन्होंने सभी समानों को अपने निशानदही पर बरामत करा दिया है, और साथ ही पुलिस इस घटना के उद्भेदन में जो भी पदाधिकारियों और कर्मी शामिल थे, पुलिस के द्वारा उन्हें रिवार्ड भी दिया जा रहा है, ये चार और भी कोई कार्ण में समलिक था था, वरतमान में अभी इनके किसी अपराधी के तिहास की जानकारी नहीं मिली है, परंतु अज्यात अपराधियों की खोजबिन में पुलिस जिस प्रकार से लगी भी थी, पुलिस को इनके संबन्द में कुछ एहम जानकारिया भी हात लगी है, जो अनुसंधान के साथ-साथ उस पर भी ध्यान दिया जाएगा.